तो यहाँ पर हमारा मैन कपड़ा है, इसमें देखिए बॉर्डर दिया हुआ है और ये हमारा अत्तर है। अत्तर हमारा सूती है कॉटन का। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, आगे वाले पल्ले की कटिंग करेंगे। तो अत्तर को हमें इस तरह से बिछाना है। जो अत्तर की ओपन साइड है वो हम अपनी तरफ़ रखेंगे और यहाँ से लंबाई नापेंगे। यहाँ पर हमारी ब्लाउज की तैयार लंबाई चौदह इंच है, जिसमें हम दो इंच का मार्जिन लेंगे। तो यहाँ पर हमें सोलह इंच पर निशान लगाना है और यहाँ पर हम आधा इंच पर निशान लगाएँगे हुक और आई की पट्टी के लिए, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, गले की चौड़ाई नापेंगे। तो गले की चौड़ाई हमारी पाँच इंच है, तो पाँच को आधा करेंगे तो यहाँ पर हमें ढाई इंच पर निशान लगाना है और यहाँ से गले की लंबाई नापेंगे। तो गले की लंबाई हम यहाँ पर रखेंगे छः इंच, तो छः इंच पर हमें निशान लगाना है। इस तरह से बॉक्स बनाकर गोलाई करेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, शोल्डर की चौड़ाई नापेंगे। तो शोल्डर की चौड़ाई हमारी ढाई इंच है, जिसमें आधा इंच का मार्जिन लेना है। तो यहाँ पर हम तीन इंच पर निशान लगाएँगे और यहाँ से आर्मोल की लंबाई नापेंगे। तो यहाँ पर हम आर्मोल की लंबाई छः इंच रखेंगे, तो छः इंच पर हमें निशान लगाना है और एक इंच पर हम आर्मोल की गोलाई करेंगे इस तरह से। तो अब हम क्या करेंगे, चेस्ट नापेंगे। तो चेस्ट हमारी चौंतीस इंच है, तो इस तरह से हमें चौंतीस का चौथाई भाग निकालना है। तो यहाँ पर आएगा सत्रह इंच और सत्रह इंच को आधा करेंगे तो यहाँ पर आएगा साढ़े आठ इंच। तो साढ़े आठ इंच पर हमें निशान लगाना है और दो इंच का यहाँ पर मार्जिन लेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, कमर की चौड़ाई नापेंगे। तो कमर की चौड़ाई हमारी अट्ठाईस इंच है, तो यहाँ पर हमें कमर का चौथाई भाग निकालना है। तो यहाँ पर आएगा चौदह इंच और चौदह इंच को हम आधा करेंगे तो यहाँ पर आएगा सात इंच, जिसमें हम एक इंच का मार्जिन लेंगे। तो यहाँ पर हमें आठ इंच पर निशान लगाना है और दो इंच का यहाँ पर मार्जिन लेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, दोनों निशान को मिला देंगे। तो इस तरह से हमने निशान को लगा लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने आगे वाले पल्ले की कटिंग कर ली है। तो अब हम क्या करेंगे, प्लेट का निशान लगाएँगे। तो इस तरह से हमें अंदाज से प्लेट का निशान लगा लेना है। वैसे तो मैंने अलग से भी वीडियो बनाई है कि किस तरह से प्लेट का निशान लगाया जाता है। तो यहाँ पर हमें पल्ले को इसके ऊपर रखना है और छाप लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने दूसरे पल्ले पर भी निशान लगा लिए हैं और इस तरह से हमारे आगे वाले पल्ले की कटिंग हो गई है। तो अब हम क्या करेंगे, पीछे वाले पल्ले की कटिंग करेंगे। तो अत्तर को हमें इस तरह से बिछाना है और इसके ऊपर हम आगे वाले पल्ले को रखेंगे। जो हमारा आधा इंच का मार्जिन है उसको हमें बाहर की तरफ़ रखना है और यहाँ पर सेम निशान लगा लेंगे। नीचे से और साइड से हमें सेम निशान लगाना है। और यहाँ पर हमने आर्मोल की गोलाई एक इंच रखी थी आगे वाले पल्ले की, तो पीछे वाले पल्ले पर हमें आर्मोल की गोलाई डेढ़ इंच रखनी है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर आगे वाले पल्ले को हटा देंगे और नीचे से हमें आधा इंच पीछे वाले पल्ले को छोटा रखना है और साइड से भी हम आधा इंच पीछे वाले पल्ले को छोटा रखेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर गले की लंबाई नापेंगे। तो गले की लंबाई हमें साढ़े दस इंच रखनी है। तो इस तरह से निशान लगाएँगे और बॉक्स बनाकर हमें गुलाई कर देना है। तो यहाँ पर निशान लगाकर हमें कटिंग करना है। तो यहाँ पर हमने पीछे वाले पल्ले की कटिंग कर ली है। तो अब हम क्या करेंगे, प्लेट का निशान लगाएँगे। तो यहाँ पर हमें चौड़ाई में साढ़े पाँच इंच पर निशान लगाना है और लंबाई में चार इंच पर निशान लगाएँगे और इस तरह से एक सीधी लाइन खींचेंगे। तो सेम इसी तरीके से हमें दूसरी तरफ़ भी निशान को लगा लेना है। तो यहाँ पर हमने पीछे वाले पल्ले की भी कटिंग कर ली है। तो अब हम क्या करेंगे, मैन कपड़े को लेंगे और इसको अच्छे से इस तरह से फोल्ड करेंगे। जो हमारी किनारी है उसको बिल्कुल एक बराबर रखना है। फिर हम पीछे वाले पल्ले को लेंगे और इसके ऊपर अच्छे से रख के कटिंग कर लेना है। तो यहाँ पर हमने पीछे वाले पल्ले की कटिंग कर ली है। तो अब हम क्या करेंगे, आगे वाले पल्ले की कटिंग करेंगे। तो जो हमारी कपड़े की ओपन साइड है वो हमें अपनी तरफ़ रखनी है इस तरह से। और इसके ऊपर हम अत्तर वाला पल्ला रख लेंगे इस तरह से। और रखने के बाद हमें कटिंग करना है। जो हमारा मैन कपड़ा है तो उसको हम क्या करेंगे, ज़्यादा ही कटिंग करेंगे, क्योंकि जब हम इसको सिलेंगे उसके बाद में अच्छे से कटिंग कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने आगे वाले पल्ले की भी कटिंग कर ली है इस तरह से। तो अब हम क्या करेंगे, बाजू की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर हमें मैन कपड़े को लेना है, जो हमारी किनारी है उसको हम अच्छे से इस तरह से फोल्ड करके बिछाएँगे और यहाँ पर हम हाफ़ बाजू बनाएँगे, ठीक है। तो कपड़े को हम एक बार और फोल्ड कर लेते हैं।
और यहाँ पर हमें आधा इंच पर निशान लगा लेना है। इस तरह से एक सीधी लाइन खींचेंगे और यहाँ से बाजू की लंबाई नापेंगे। तो बाजू की लंबाई हमारी दस इंच है, जिसमें हमें आधा इंच का मार्जिन लेना है ऊपर बाजू सिलने के लिए। तो साढ़े दस इंच पर हमें निशान लगाना है और ऊपर की तरफ़ हमें यहाँ पर दो इंच पर निशान लगाना है। यहाँ से बाजू की गुलाई करेंगे। फिर हम यहाँ पर बाजू की चौड़ाई आठ इंच रखेंगे। तो आठ इंच पर हमें निशान लगाना है। और यहाँ पर हमारी बाजू की मोरी दस इंच है तो दस को आधा करेंगे तो यहाँ पर हमें पाँच इंच पर निशान लगाना है और इस तरह से दोनों निशान को मिलाएँगे। साइड में हमें डेढ़ या दो इंच का मार्जिन भी लेना है तो यहाँ पर भी निशान लगा लेंगे। तो इस तरह से हमने निशान लगा दिया है तो अब हम क्या करेंगे, बाजू की कटिंग करेंगे। फिर हम क्या करेंगे, बाजू को खोलेंगे और आगे की साइड आधा इंच की गहराई देंगे। ये हिस्सा हमारा आगे की तरफ़ रहेगा। तो यहाँ पर हमें कट लगा देना है। तो देखिए इस तरह से हमने बाजू की कटिंग कर ली है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले मैन पल्ला खोलेंगे और उसके ऊपर हमें अत्तर वाला पल्ला रखना है इस तरह से। और रखने के बाद हम क्या करेंगे, चारों तरफ़ से सिलाई लगाएँगे। तो यहाँ पर हमने सिलाई को लगा लिया है। अब हम क्या करेंगे, बचे हुए कपड़े की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर हमने कटिंग कर लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, पलेटें सिलेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक इंच चौड़ी प्लेट सिलेंगे और बाकी जो तीन प्लेटें हैं वो हम आधा इंच चौड़ी सिलेंगे। तो यहाँ पर हमने एक पल्ले में प्लेट को सिल लिया है। तो सेम इसी तरीके से हमने दूसरे पल्ले में भी प्लेटें सिली हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इस वाले पल्ले में सबसे पहले आई वाली पट्टी सिलेंगे। तो यहाँ पर हमने तीन इंच चौड़ी पट्टी ली है। तो यहाँ पर इसको रख के इस तरह से सिलाई लगाएँगे। फिर हम यहाँ पर इस पट्टी को उल्टी तरफ़ से फोल्ड करेंगे और सीधी तरफ़ से सिलाई लगाएँगे।
और बची हुई पट्टी की कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर हमने आई वाली पट्टी को सिल लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, ऊपर से आधा इंच का मार्जिन छोड़ के यहाँ से लंबाई नापेंगे। तो लंबाई हमारी चौदह इंच है तो चौदह इंच पर हमें निशान लगाना है और इतना हमें फोल्ड करके सिलाई लगानी है। सिलाई यहाँ पर हम बड़ी लगाएँगे क्योंकि यहाँ पर हमें तुरपाई करना होता है। तो देखिए इस तरह से हमने नीचे से फोल्ड करके सिलाई को लगा लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, दूसरे पल्ले में हुक वाली पट्टी सिलेंगे। तो यहाँ पर हमने अत्तर वाली पट्टी को लिया है, यहाँ पर इसको रख के सिलाई लगाएँगे। फिर हम क्या करेंगे, इसमें दाब सिलाई लगा लेते हैं और उल्टी तरफ़ से फोल्ड करके सिलाई लगाएँगे। तो यहाँ पर हमने हुक वाली पट्टी को भी सिल लिया है। इसमें भी हम आधा इंच का मार्जिन छोड़ के चौदह इंच पर निशान लगाएँगे और नीचे से फोल्ड करके सिलाई लगाएँगे। तो अब हम क्या करेंगे, दोनों पल्ले को बराबर करेंगे और बीच में सिलाई लगा लेते हैं। तो इस तरह से हमने आगे वाले पल्ले को तैयार कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, पीछे वाले पल्ले को तैयार करेंगे। तो मेन पल्ले को हमने नीचे रखा है और उसके ऊपर अत्तर वाला पल्ला रखा है और यहाँ पर चारों तरफ़ से सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पर हमने सिलाई को लगा लिया है। बचे हुए कपड़े की कटिंग करेंगे। तो इस तरह से हमने कटिंग भी कर लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, प्लेटें सिलेंगे। तो यहाँ पर हम एक इंच चौड़ी प्लेट को सिल लेते हैं। तो देखिए इस तरह से हमने प्लेट को सिल लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, ऊपर से आधा इंच का मार्जिन छोड़ के यहाँ पर निशान लगाएँगे चौदह इंच पर। इस तरह से सीधी लाइन खींचेंगे और नीचे से फोल्ड करके सिलाई लगानी है।
तो यहाँ पर हमने नीचे से फोल्ड करके सिलाई को लगा लिया है और इस तरह से हमने देखिए पीछे की तरफ़ बॉर्डर जो हमारा है वो हमने ज़्यादा चौड़ा नहीं रखा है, ठीक है। तो इस पल्ले की सीधी साइड हम क्या करेंगे, ऊपर की तरफ़ रखेंगे और जो हमारा आगे वाला पल्ला है इसकी सीधी साइड हम नीचे की तरफ़ रखेंगे और यहाँ पर आधा इंच का मार्जिन छोड़ के शोल्डर से लेंगे। तो यहाँ पर हमने शोल्डर को भी सिल लिया है। अब हम क्या करेंगे, ब्लाउज की फिटिंग करेंगे। तो यहाँ पर हमारी सीने की चौड़ाई चौंतीस इंच है, तो चौंतीस को आधा करेंगे तो यहाँ पर हमने सत्रह इंच पर निशान लगाया है। और कमर की चौड़ाई हमारी अट्ठाईस इंच है, तो अट्ठाईस को आधा करेंगे तो यहाँ पर हमने चौदह इंच पर निशान लगाया है। तो अब हम यहाँ पर पल्ले को बराबर करेंगे और जो हमारा निशान लगा है तो उसी निशान के ऊपर हम इस तरह से सिलाई लगाएँगे। तो यहाँ पर हमने सिलाई को लगा लिया है। साइड में हम इस तरह से बराबर कटिंग कर लेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, जो हमने बीच में सिलाई लगाई थी उसको निकाल देना है और यहाँ पर हमें गले की पट्टी सिलेंगे। तो यहाँ पर हमने और भी पट्टी ली है अस्तर वाली, तो इनको हम इस तरह से सिल लेते हैं। तो देखिए हमने सारी पट्टियों को सिल लिया है। यहाँ पर इसको फोल्ड करेंगे और बराबर कटिंग करेंगे। फिर हम क्या करेंगे, ब्लाउज को लेंगे और ब्लाउज को हमें सीधा रखना है और उसके ऊपर हम यहाँ पर इस और भी पट्टी को रखेंगे इस तरह से फोल्ड करके और सिलाई लगाएँगे। तो पूरी गुलाई में हम इस तरह से और भी पट्टी को सिल लेते हैं। बची हुई पट्टी की कटिंग करेंगे और इस तरह से साइड में भी हमें सफ़ाई के साथ कटिंग कर देना है।
फिर हम इसमें दाब सिलाई लगा लेते हैं। तो यहाँ पर हमने देखी गले पर पट्टी को सिल लिया है। देखिए इस तरह से पूरे गले में इसमें हमें प्रेस लगा देनी है, तभी जो हमारी सिलाई है वो अच्छे से बैठ जाएगी। तो अब हम क्या करेंगे, बाजू सिलेंगे। तो यहाँ पर हमने बाजू को लिया है और जो हमारी नीचे की तरफ़ किनारी है तो उसको हम उल्टी तरफ़ से फोल्ड करके इस तरह से दाब सिलाई लगाएँगे। तो देखिए इस तरह से हमने सिलाई को लगा लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, ब्लाउज को लेंगे। तो यहाँ पर हमने ब्लाउज को लिया है। यहाँ पर हमने थोड़ी सी सिलाई उधेड़ दी है बाजू सिलने के लिए। और जो हमारा बाजू में कट है, वो कट हम शोल्डर के बीचों बीच रखेंगे और इस तरह से नापेंगे। और जो हमारा साइड में कट है तो वो कट हमारा आगे वाले पल्ले पर आना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से नाप के सिलाई लगा लेते हैं। तो यहाँ पर हमने डबल सिलाई को भी लगा लिया है। अब हम क्या करेंगे, बाजू की फिटिंग करेंगे। तो यहाँ पर हमारी बाजू की मोरी दस इंच है तो दस को आधा करेंगे। तो यहाँ पर हम पाँच इंच पर इस तरह से सिलाई लगाएँगे और सिलाई यहाँ पर हमें डबल लगानी है।
तो यहाँ पर हमने एक बाजू को सिल लिया है। सेम इसी तरीके से हम दूसरी बाजू सिलेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने दूसरी बाजू को भी सिल लिया है और इस तरह से हमारा बॉर्डर वाला ब्लाउज सिलकर तैयार हो गया है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे हमारी आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। और मैं मिलती अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आखिर तक वीडियो देखने के लिए थैंक यू.